नमस्कार साथियों, राजस्थान लोक सेवा आयोग कॉलेज असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती 2020 की जो टेस्ट सीरीज आज 10 मई 2021 को हुई, उसकी आंसर शीट के बारे में इस वीडियो में डिस्कस किया गया है कि कौन से प्रश्न का क्या आंसर होगा। लेकिन इससे पहले कि अपन आंसर शीट के बारे में डिस्कस करें, यदि आप लोग लोगों ने अभी आ, जो है टेस्ट सीरीज ज्वाइन नहीं की है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने जो पहले तीन पेपर शेड्यूल कर रखे थे उनकी PDF दे रखी है, वहाँ का लिंक दे रखा है, वहाँ जाके आप पहले के पेपर्स को देख सकते हैं, उनका स्टैंडर्ड चेक कर सकते हैं। साथ ही दस ब्लिंक तेरह blink base test paper YouTube पे डाल रखे हैं, उनके लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, उनको आप देख सकते हैं। और यदि आपने अभी तक टेस्ट सीरीज ज्वाइन नहीं की है तो वहाँ नीचे आपको व्हाट्सएप ग्रुप का एक लिंक मिलेगा, उसके थ्रू आप ज्वाइन कर सकते हैं और हमसे संपर्क कर सकते हैं। तो आज के जो पेपर है उसके बारे में पहला प्रश्न जो है वो जो है बोलियों से संबंधित है। यहाँ पे पहले प्रश्न का जो आंसर होगा ए ऑप्शन होगा, जगरोती बोली करौली में बोली जाती है, ढाडी उदयपुर में बोली जाती है, नागरचोल टोंक की भाषा है बोली है और धावड़ी उदयपुर की है। इस प्रकार पहला वाला ऑप्शन इसका सही आंसर होगा। प्रश्न नंबर दो पे पहुंचते हैं, राजस्थान में कर्क रेखा की कुल लंबाई कितनी है? तो 26 किलोमीटर इसका आंसर होगा। बांसवाड़ा से होके गुजरती है। उष्ण कटिबंध में एकमात्र बांसवाड़ा जिला स्थित है राजस्थान का, जो पूर्ण रूप से है। डूंगरपुर को टच करते हुए ये रेखा निकलती है और राजस्थान में 26 किलोमीटर इसकी लंबाई है। ये आपको ध्यान रखना है कर्क रेखा की। तीसरा प्रश्न अभी न्यूज में चर्चित रहा, इस वजह से इस प्रश्न को मैंने इसमें शामिल किया है। राजस्थान की देशांतरीय स्थिति में सैटेलाइट से प्राप्त चित्रों के अनुसार राज्य का मध्य गांव कौन सा है? तो यहाँ आपको ध्यान रखना है कि मध्य गांव जो है राजस्थान का मध्य गांव पूर्व से पश्चिम के मध्य का गांव लोपालाई नागौर है, ए ऑप्शन। लेकिन यदि सैटेलाइट से प्राप्त चित्रों के अनुसार इसका आंसर पूछा पूछा जाए तो वहाँ गगराना गांव नागौर इसका आंसर होगा। तो दोनों ही आंसर सही है, लेकिन प्रश्न के हिसाब से यदि सैटेलाइट से पूछे तो आपका आंसर दो होगा, गगराना गांव नागौर। चौथे प्रश्न की तरफ पहुंचते हैं तो चौथा प्रश्न है, भूवैज्ञानिक टी एच हैंडली के अनुसार राजस्थान की आकृति निम्न में से क्या है? तो राजस्थान की आकृति तो रोम्बस भी है, पतंगाकार भी है, विषम कोणीय चतुर्भुज भी है, तीनों ही आकृति हैं। लेकिन यहाँ पे एक स्पेसिफिक विद्वान के अनुसार आकृति पूछी है तो यहाँ पे रोम्बस जो है वो टी एच हैंडली नामक जो भूगोलवेत्ता हैं उन्होंने रोम्बस आकृति बताई है, इसलिए इसका आंसर चौथे का आंसर ए होगा। फिर भी यदि आपको किसी प्रश्न में कोई संदेह हो तो निश्चित रूप से बेहिचक आप नीचे कमेंट में, जो डिस्क्रिप्शन में कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट कर सकते हैं, उसमें संशोधन किया जा सकता है किसी भी प्रश्न में। पांचवें प्रश्न की तरफ जाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा पर कौन सा जिला मुख्यालय सर्वाधिक दूरी पर स्थित है? तो यहाँ पे तो आंसर बाड़मेर होगा, लेकिन ये प्रश्न कई बार पूछा गया है अलग-अलग परीक्षाओं में और घुमा घुमा के पूछा है। पहला प्रश्न जो ये आपके स्क्रीन पे है, पांचवा प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा पर, तो सीमा रेखा पर तो बाड़मेर होगा, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा से पूछ ले तो फिर आपका आंसर धौलपुर होगा, ये ध्यान रखना है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा पर सर्वाधिक दूरी पर स्थित जिला तो बाड़मेर है, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा से पूछ लिए तो फिर आपका आंसर धौलपुर होगा। इसलिए इस प्रश्न को मैंने शामिल किया क्योंकि इसमें कंफ्यूज होने की ज़्यादा संभावना थी, इसलिए मैंने कंफ्यूज दूर करने का प्रयास किया है। छठा प्रश्न बिल्कुल सिंपल है, निम्न में से कौन सा जिला चित्तौड़गढ़ को दो बराबर भागों में बांटता है? तो भीलवाड़ा है इसका आंसर। सातवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा जिला दो राज्यों के साथ सीमा नहीं बनाता है? बांसवाड़ा, धौलपुर, सवाई माधोपुर बनाते हैं। भरतपुर जिला एकमात्र ऐसा जिला है जो दो राज्यों से सीमा नहीं बनाता है। आठवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हाल ही में ये, ये प्रश्न जो है, मैंने आठवां प्रश्न इस वजह से सेलेक्ट किया है, शामिल किया है, क्योंकि ये मानगढ़ हिल्स विवाद समय समय पर राजस्थान और गुजरात के मध्य चर्चित बना रहता है और अभी दो तीन महीने पहले भी ये चर्चित चर्चा में आया था, पेपर्स में, इसके न्यूज़ पेपर्स में इसके जो है विवाद छपा था। इस वजह से इस क्वेश्चन को मैंने करंट से रिलेट करके ज्योग्राफी में इसको शामिल करने का प्रयास किया है। तो राजस्थान में हाल ही में चर्चित मानगढ़ हिल्स विवाद जो है वो राजस्थान और गुजरात के मध्य एक विवाद का विषय बना हुआ है। तो आंसर नंबर ऑप्शन नंबर वन जो है वो आपका आंसर होगा। नवा क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सही सुमेलित है? तो सही सुमेलित है यहाँ पे ब्रजनगर नागौर का प्राचीन नाम, छतरपुर झाला झालावाड़ के झालरा पाटन का प्राचीन नाम, सूरसेन बीकानेर चूरू झुंझुनू क्षेत्र का प्राचीन नाम, ये सारे गलत है। याधे जो हैं, योधेय गंगानगर और हनुमान पूर्वी जो उत्तरी राजस्थान का भाग जो है उसको योधेय नाम से प्राचीन काल में जाना जाता था और यही आपका आंसर होगा चौथे नंबर का।
प्रश्न संख्या 10 भी मैंने करंट से रिलेट करके पूछा है। चंद्रावती में अभी उत्खनन कार्य चल रहा है, कई विद्वान लगे हुए हैं और वहाँ पे इस चंदावती चंद्रावती की वजह से मतलब पर्याप्त रूप से न्यूज में चर्चित रहा। तो यहाँ भूकंप रोधी इमारतों के अवशेष मिले हैं, तो इसकी इसका जो आंसर होगा वो चंदावती होगा। अरावली की चोटियों का सही अवरोही क्रम निम्न में से कौन सा होगा? बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। गुरु शिखर, शेर, दिलवाड़ा और जरगा। बारहवें प्रश्न की तरफ चलते हैं। निम्न में से कौन सी नाल उदयपुर में स्थित नहीं है? तो केवड़ा की नाल, हाथी नाल और फुलवारी की नाल तो उदयपुर में ही है। गोरम घाट इसका आपका आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पे कुछ पर्वत हैं और कुछ उनकी स्थिति है, इनके बारे में आपको देखना है। त्रिकूट पहाड़ी जैसलमेर में है, त्रिकूट पर्वत करौली में है, छप्पन पहाड़ियाँ बाड़मेर में है और चिड़िया टूक की पहाड़ा जो पहाड़ी है वो जोधपुर में है। इस प्रकार इसका जो आंसर होगा वो ए अल्टरनेट इसका सही आंसर होगा। चौदहवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो चौदहवें क्वेश्चन का जो है आपको सिंपल सिंपल करना है। B W H W Jaisalmer Bikaner गंग, एक कोपेन का जो वर्गीकरण है जलवायु का, उसमें ये प्रश्न मैंने उठाने का प्रयास किया है। तो इसका जो आंसर है सीधा सीधा होगा, ए ए से मिलेगा, वन ए से मिलेगा, टू बी से मिलेगा, सी थ्री जो है सी से मिलेगा और फोर जो है वो डी से मिलेगा। इस प्रकार जो है B W H W Jaisalmer Bikaner Ganganagar Hanumangarh, B S H W Luni basin Nagaur Shekhawati Ghaggar basin, C W G Bhilwara Bundi Tonk Jaipur और दौसा, और ए डब्ल्यू जो है हाड़ौती बागड़ और माउंट आबू, ये जो क्षेत्र है उसमें मिलेगा। इस प्रकार ये ऑप्शन नंबर वन आपका सही आंसर होगा। पंद्रहवा क्वेश्चन है, थानवेट ने राजस्थान के जलवायु के वर्गीकरण हेतु निम्न में से किस जलवायु कारक को आधार नहीं बनाया? तो यहाँ पे तापमान, वाष्पीकरण और वर्षा को थानवेट ने जो है जलवायु के वर्गीकरण का आधार माना है, लेकिन वनस्पति को इसमें नहीं माना है। तो यहाँ पे आंसर जो होगा वो आपका चार होगा। संपूर्ण देश में मानसून सबसे अंत में 15 जुलाई तक कहाँ पहुँचता है? तो ये आपका जो प्रश्न है वो राष्ट्रीय स्तर का है। सूरत, कच्छ, महेंद्रगढ़ और जैसलमेर में आपका जैसलमेर जो है वो भारत का लघु सबसे पश्चिमतम स्थान है, जिला है, और वहाँ पे 15 जुलाई तक मानसून पहुँचता है। इसलिए आंसर नंबर अल्टरनेट नंबर फोर इसका सही आंसर होगा।
निम्न कथनों पर विचार कीजिए और सही उत्तर विकल्प का चयन कीजिए। देखिए, कथन नंबर एक है, राजस्थान में मानसून सबसे पहले अरब सागरीय शाखा से आता है, तो कथन बिल्कुल सही है। दूसरा जो कथन है वो बंगाल की खाड़ी मानसून शाखा से राज्य में अधिक वर्षा नहीं होती क्योंकि अरावली इसके समानांतर है। तो यहाँ पे नहीं शब्द नहीं होता तो दोनों कथन गलत होते, दोनों कथन सही होते, लेकिन यहाँ पे दूसरे कथन में जो नहीं है इसको मैंने रेड में किया है, आपने इस पे ध्यान दिया या नहीं दिया, तो यहाँ पे ये नहीं शब्द को इस, इस प्रकार के प्रश्नों को भी आपको ध्यान रखना है ताकि गलती नहीं हो, क्योंकि एक प्रश्न गलत होने का मतलब है हजारों की संख्या में आप नीचे चले जाओगे। तो इसमें कथन एक सही है और कथन दो गलत है, ये अल्टरनेट नंबर वन इसका सही आंसर होगा। अठारहवां क्वेश्चन है, राजस्थान की उत्तरी पश्चिमी रेगिस्तान की प्रमुख नदियां कौन सी हैं? तो यहाँ पे आपकी जवाई है, बांडी है, लूणी है, सूकड़ी है और घग्गर है। ये फोर्थ ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। केंद्र सरकार द्वारा प्रवर्तित राष्ट्रीय पोषाहार सहायता कार्यक्रम मध्यान्ह भोजन का नाम जो इसका उपनाम है उसका उपनाम क्या है? तो ये आपका खिचड़ी योजना, पालनहार योजना, घुघरी योजना, तो इसमें जो मिड डे मील योजना है उसका सही आंसर होगा। अरावली पर्वतमाला का सर्वाधिक विस्तार निम्न में से कौन से जिले में है? तो आपका उदयपुर जिला है जिसमें अरावली पर्वतमाला का सर्वाधिक विस्तार है। सुमेलित कीजिए, सुमेलित कीजिए, कुछ पहाड़ियां हैं और कुछ उनके स्थान दे रखे हैं। तो गोलाकार पहाड़ियां बाड़मेर में हैं, घोड़े की नाल जैसी पहाड़ियां आपकी बारां में है, तस्करी नुमा पहाड़ियां उदयपुर में हैं और अर्धचंद्राकार पहाड़ियां कोटा बूंदी में हैं। इस प्रकार जो आपका ऑप्शन होगा वो A B C D answer हो जाएगा। राजस्थान का कौन सा एकमात्र जिला उष्ण कटिबंध पर स्थित है? तो आपका गंगानगर, जैसलमेर, धौलपुर में बांसवाड़ा जो है, क्योंकि ये कर्क रेखा जो है साढ़े तेईस डिग्री पे स्थित एकमात्र जिला है बांसवाड़ा। डूंगरपुर से ये टच करते हुए कर्क रेखा निकलती है, तो बांसवाड़ा इसका सही आंसर हो जाएगा। राजस्थान के संदर्भ में मानछू मानसून प्रतिच्छेदन क्या है? मानसून शुरू होने के साथ तेज होने वाली बरसात या मानसून विस्फोट के दो तीन सप्ताह तक बरसात का न होना, यही आपका मानसून प्रतिच्छेदन है। कई बार मानसून की पहली बारिश हो जाती है, उसके बाद में दो तीन चार सप्ताह तक बारिश नहीं हो पाती, और ये जो गैप है मानसून का, बारिश का न होने का गैप है, उसी को मानसून प्रतिच्छेदन कहा जाता है।
राजस्थान को प्राप्त कुल वार्षिक बरसात का कितना प्रतिशत जल शीतकाल में होने वाली बरसात, जिसको अपन माउट कहते हैं, भूमध्य सागर से उठने वाले चक्रवातों से ये बारिश होती है, और इस बरसात से राजस्थान में जो है कुल वार्षिक बरसात जो राजस्थान में होती है उसका कितना प्रतिशत जल ग्रहण करता है? तो इसका सही आंसर आपका 10% होगा। पच्चीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान की जलवायु के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए व सही कूट उत्तर का चयन कीजिए। 25 सेंटीमीटर समरेखा मरुस्थल को शुष्क व अर्धशुष्क दो भागों में बांटती है, बिल्कुल सही है। 40 सेंटीमीटर समरेखा राजस्थान को दो बराबर भागों में बांटती है, ये भी सही है। तीसरा कथन है 50 सेंटीमीटर समरेखा अरावली पर स्थित है जो पूर्वी मैदान व पश्चिमी मरुस्थल को अलग-अलग करती है। तो कथन तीनों ही इसमें सही हैं, ऑप्शन नंबर 4 आपका सही उत्तर होगा। छब्बीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए व सही कूट उत्तर का चयन कीजिए। राजस्थान में सतही जल या नदी जल 1.16% है। भूमिगत जल राजस्थान में देश का एक पॉइंट उनहत्तर प्रतिशत है। तो ये दोनों ही कथन आपके बिल्कुल सही हैं। राजस्थान में सतही जल और नदी जल एक पॉइंट सोलह परसेंट ही है और भूमिगत जल राजस्थान में देश का one point six nine percent है, ये भी कथन सही है। तो बिल्कुल दोनों कथन आपके सही हैं। निम्न में से कौन लूणी नदी की सहायक नदी नहीं है? सूकड़ी लूणी की है, बांडी लूणी की है, सागी भी लूणी की है, अनास नहीं है। तो यहाँ पे अनास जो है वो आपका सही आंसर हो जाएगा। निम्न को सुमेलित कीजिए। लूणी नदी, माही नदी, घग्गर नदी और रुंडित नदी। लूणी नदी जो है वो आधी खारी आधी मीठी है, सी ऑप्शन से मिल जाएगा। माही नदी जो है दक्षिणी राजस्थान की स्वर्ण रेखा है। घग्गर नदी जो है वो सोता नदी है और रुंडित नदी जो है वो बाणगंगा है। इस प्रकार आपका जो आंसर हो जाएगा सी ए बी डी हो जाएगा। राजस्थान का एकमात्र हैंगिंग ब्रिज निम्न में से कौन सी नदी पर स्थित है? चंबल नदी है, सबको पता है, सिंपल क्वेश्चन है। तीसवा क्वेश्चन है, असुमेलित कौन सा है? सांभर Jaipur में ही है, लूणकरणसर बीकानेर में है, कावोद जैसलमेर की झील है। ये सारी जो है झीलें खारे पानी की झीलें हैं। तालछापर जोधपुर में नहीं है, तालछापर चूरू में है। इस प्रकार ऑप्शन नंबर 4 आपका सही आंसर हो जाएगा। राजस्थान की कौन सी झील में सर्वाधिक खारा जल पाया जाता है? तो पंचपदरा झील है, उसमें 98% NaCl पाया जाता है। तो राजस्थान की पंचपदरा झील सर्वाधिक खारी झील है। बत्तीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान शाहजहां ने विद्रोह के समय निम्न में से कौन सी झील पर स्थित महलों में शरण ली थी? तो आपका आंसर पिछोला झील है। ट्रेडिशनल क्वेश्चन है, इसमें कुछ ज़्यादा बताने की आवश्यकता नहीं है।
अकाल राहत कार्यक्रम के तहत बनाई गई देश की प्रथम झील निम्न में से कौन सी है? तो आना सागर झील, फतेह सागर झील, उदय सागर झील या राजसमंद झील। तो राजसमंद झील जो है वो अकाल राहत कार्यक्रम के तहत बनाई गई देश की पहली झील है। तो ये आपका टू नंबर का ऑप्शन जो है वो आपका सही हो जाएगा। बीसवीं पशुगणना 2019 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार राजस्थान में पशुधन में वर्ष 2012 गणना की तुलना में, अर्थात अब यहाँ पे दो तीन चीज़ें और आपको ध्यान रखनी है। इससे पहले सात साल पहले जो है वो हुई थी आपकी उन्नीसवीं पशुगणना। तो उन्नीसवीं पशुगणना की तुलना में बीसवीं पशुगणना में पशुधन में कितनी प्रतिशत वृद्धि हुई है या कितनी प्रतिशत कमी हुई है? तो एक पॉइंट छः छः परसेंट कमी हुई है पशुधन में 2012 की तुलना में। पैंतीसवां प्रश्न है, बीसवीं पशुगणना 2019 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार राजस्थान में निम्न में से किस पशुधन की संख्या में उन्नीसवीं पशुगणना की तुलना में ऋणात्मक वृद्धि नहीं हुई है? यहाँ पे नहीं को पढ़ना था आपको, तो इस वजह से यहाँ पे भेड़, बकरी और खच्चर में तो वृद्धि हुई है, लेकिन भैंस में ऋणात्मक वृद्धि नहीं हुई है। इसमें आपका आंसर जो होगा वो भैंस हो जाएगा। छत्तीसवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? दुग्ध उत्पादन में संपूर्ण देश में राजस्थान का द्वितीय स्थान है, बिल्कुल सही कथन है। ऊन उत्पादन में संपूर्ण देश में राजस्थान का प्रथम स्थान है, ये भी कथन बिल्कुल सही है। पशु संपदा की दृष्टि से संपूर्ण देश में राजस्थान का प्रथम स्थान है, तो ये गलत है कथन, दूसरा स्थान है राजस्थान का, इसलिए यही ऑप्शन इसका आपका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में सर्वाधिक जनसंख्या वाले चार जिलों का क्रमशः क्रम कौन सा है? तो यहाँ पे ऑप्शन में मैंने जयपुर को जानबूझ के नहीं दिया, क्योंकि सर्वाधिक जनसंख्या शुरू होती है जयपुर से, फिर जोधपुर, अलवर, नागौर, उदयपुर। तो जयपुर का सबको पता था, इसलिए मैंने सेकंड ऑप्शन का चयन किया है, जोधपुर, अलवर, नागौर और उदयपुर आपका सही आंसर हो जाएगा। राजस्थान का वह जिला कौन सा है जिसकी कुल जनसंख्या तिरानवे पॉइंट जीरो छः परसेंट ग्रामीण क्षेत्र में निवास करती है? तो आपका आंसर हो जाएगा डूंगरपुर। उनतालीसवां प्रश्न है, सक्षम अभ्यास दृष्टि और जागृति। प्रश्न है, सक्षम अभ्यास दृष्टि और जागृति किस कार्यक्रम के अंग हैं? तो ये बालिका शिक्षा में एक नवाचार शुरू किया गया है, उसी के एक ये कार्यक्रम के प्रोग्राम के कुछ पार्ट्स हैं।
तो बी ऑप्शन आपका हो जाएगा इसमें। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में पुरुषों एवं महिलाओं की दशकीय साक्षरता दर में प्रतिशत वृद्धि हुई है। तो ये आपका जो है पुरुष और महिलाओं में साक्षरता दर में पुरुषों में कम हुई है साक्षरता, क्योंकि पहले ही ज़्यादा हो गई थी और अब की बार महिलाओं साक्षरता प्रतिशत में ज़्यादा वृद्धि हुई है आठ पॉइंट इक्यासी के लगभग। तो first option will be the right answer. Forty one question है, राजस्थान में न्यूनतम पुरुष साक्षरता वाले घटते हुए क्रम में जिले क्रमशः कौन कौन से हैं? तो ये आपके सिरोही, बांसवाड़ा और प्रतापगढ़ आपका सही आंसर हो जाएगा। निम्न को सुमेलित कीजिए। सर्वाधिक जनसंख्या Jaipur, सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर Jaipur, न्यूनतम जनसंख्या बाड़मेर, सर्वाधिक लिंगानुपात जैसलमेर, सर्वाधिक घनत्व डूंगरपुर। तो इसमें जो है पहला जो ऑप्शन है वो आपका सही, दूसरा जो आंसर है, दूसरा ऑप्शन पहले में ए में वन, बी में थ्री, सी में फोर, डी में फाइव और वाई जो है उसमें आपको टू नंबर का ऑप्शन आपको इसमें सही करना है। राज्य की साक्षरता की दृष्टि से देश में स्थान जो है वो थर्टी थ्री है। इस क्वेश्चन में यदि आपको कोई कंफ्यूजन हो तो प्रमाण सहित मतलब आप अपने ग्रुप पे बता सकते हैं, नीचे कमेंट भी कर सकते हैं। निम्न में से राजस्थान की अरावली श्रेणियों से संबंधित नाल शब्द का अर्थ क्या है? तो नाल घोड़े के दौड़ने का रास्ता है या एक विशेष प्रकार का रास्ता है, तंग रास्ता है, यानी दक्षिणी राजस्थान में जो दो पर्वतों के बीच सकरे सकरे रास्ते होते हैं, तंग रास्ते होते हैं, उनको दर्रा कहा जाता है। तो third option will be the right answer. पैंतालीसवां प्रश्न है, स्थलाकृति की दृष्टि से राजस्थान के किस प्रदेश को एक विशाल इंसेल वर्ग की संज्ञा दी गई है? तो यहाँ पे जो आपका आबू पर्वत खंड है उसको एक विशाल इंसेल वर्ग की संज्ञा दी गई है। B option will be the right answer. छियालीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे कम क्षेत्रफल वाला कृषि जलवायु खंड कौन सा है? राजस्थान में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे कम क्षेत्रफल वाला कृषि जलवायु खंड कौन सा है? तो वो है आर्द्र दक्षिण मैदानी खंड। Third option will be the right answer. सैंतालीसवां प्रश्न है, राजस्थान में प्रथम मिट्टी परीक्षण प्रयोगशाला जोधपुर में भारत सरकार की सहायता से कब स्थापित हुई? तो उन्नीस सौ अट्ठावन में प्रथम मिट्टी परीक्षण प्रयोगशाला जोधपुर में स्थापित की गई थी। ए ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। राज्य में काली मिट्टी के विस्तार वाले जिले कौन कौन से हैं? झालावाड़, कोटा, बूंदी बारा, सवाई माधोपुर का कुछ भाग या उपयुक्त सभी। तो ये चौथा ऑप्शन जो है वो आपका सही होगा। झालावाड़, बारा, कोटा, बूंदी, सवाई माधोपुर का भी कुछ हिस्सा, इन सब में काली मिट्टी का विस्तार है।
पश्चिमी विक्षोभ जिससे शीतकाल में राजस्थान में माउट होती है और संपूर्ण राजस्थान में जितनी बारिश होती है उसका 10 प्रतिशत जो जल ग्रहण है वो माउट के द्वारा राजस्थान में होती है। हरियाणा, राजस्थान, पंजाब, दिल्ली में माउट होती है। भूमध्य सागरीय विक्षोभों से ये बारिश होती है। तो चौथा ऑप्शन आपका सही उत्तर हो जाएगा। दुलारी योजना का संबंध किससे है? तो अनुसूचित जाति की बालिकाओं के कल्याण से है, या किशोरी बालिकाओं को जीवन कौशल शिक्षा प्रदान करने से है, या ग्रामीण छात्राओं को स्कूल जाने हेतु निःशुल्क बस यात्रा से है, उपरोक्त सभी से है। तो बी ऑप्शन आपका सही आंसर हो जाएगा। इस प्रकार आपके 50 प्रश्न इस टेस्ट सीरीज में शामिल किए गए हैं। आगे की जितनी भी टेस्ट सीरीज होंगी, आपके टेस्ट पेपर्स होंगे, 20 मई को पहला टेस्ट है जिसको आपको दोबारा से रजिस्ट्रेशन करवाना है। उसमें 100 प्रश्नों का पेपर होगा और निश्चित रूप से उनमें प्रश्नों का संग्रह इस प्रकार के किया जाएगा कि एक प्रश्न से कई सारे सहायक प्रश्न निकल सकें और आपकी तैयारी को एक अच्छी गति दी, दी जा सके। तो ये जो आपका यदि तीन पेपर जो पहले शेड्यूल कर रखे थे वो यदि आपने दिए हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं दिए हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उनका मैंने लिंक डाल दिया है, वहाँ से आप डाउनलोड करके उनको देख सकते हैं, उनका स्तर चेक कर सकते हैं। साथ ही तेरह ब्लैंक टेस्ट भी वहाँ पे मैंने डाले हैं, उनके लिंक भी मैं आपको यूट्यूब इस पे डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, आप वहाँ जाके उनको चेक कर सकते हैं। अभी जो नई टेस्ट सीरीज का रजिस्ट्रेशन चालू है, आप सात मई से शुरू हैं, काफ़ी लोगों ने उनको रजिस्ट्रेशन करवा भी दिया है। तो 25 टेस्ट सीरीज की जो अपन फीस रखी है पाँच सौ रुपये है, तो आपने यदि उसको अभी ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लें। और आपके उज्जवल भविष्य की कामना के साथ आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। Thank you, thank you very much.